है दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग ठीक होंगे। आज तीन बड़ी अपडेट है दोस्तों जो आप लोगों से मैं शेयर करूंगा। पहला अपडेट है सऊदी फ़्लाइट को लेकर के, इंडिया टू सऊदी का जो फ़्लाइट है उस पर बात करेंगे। दूसरी अपडेट है दोस्तों ग्रीन टैक्सी जो सऊदी में चलता है उस पर अपडेट है, उस पर बात करेंगे। तीसरी बड़ी अपडेट है दोस्तों जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट है, जाली सर्टिफिकेट, उस पर बात करेंगे। उससे पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए पहले फ़्लाइट से शुरू करते हैं। फ़्लाइट जो है ना इंडिया से सऊदी के लिए अभी कोई अपडेट नहीं आ रहा है। हो सकता है ये पंद्रह अगस्त के वजह से, कल पंद्रह अगस्त है, इसके वजह से कोई अपडेट नहीं आ रहा है। हो सकता है सोलह या सत्रह को कुछ अपडेट आए, तो इस पर हम आपको जैसे कोई अपडेट आएगा मैं इस पर आपको फ़ौरन बताऊंगा। और मैं यही चाहता हूं कि अपना व्यूअर को सबसे पहले मैं कोई जो अपडेट आए फ्लाइट को लेकर के सबसे पहले मैं दूं। दूसरी खबर है दोस्तों ग्रीन टैक्सी को लेकर के, जो सऊदी अरब के जो हुक्मरान हैं उन्होंने कहा है कि जो टैक्सी है जद्दा एयरपोर्ट पे सर्विस टैक्सी अभी शुरू किया गया है, उसमें कहा गया है कि वो टैक्सी अगर आप लेते हैं तो आपको फ़ायदा है। फ़ायदा कैसे है? मान लीजिए अगर आपने टैक्सी लिया, टैक्सी लेने के बाद अगर आप कहीं जा रहे हैं, अगर वो बंदा ड्राइवर मीटर चालू नहीं किया और वहाँ आपके डेस्टिनेशन के पास जाके उसको याद आया कि मैं मीटर चालू नहीं किया हूँ, तो इस हिसाब से आप पैसा नहीं दे सकते हैं, ठीक है। यानी गलती उसका है लेकिन फ़ायदा आपको हो सकता है। खैर ऐसा ना ना हो क्योंकि हर किसी का रोजी रोटी है, क्यों कोई भूलेगा। तो ये कहा गया है, ट्रांसपोर्ट के जो अधिकारी है उन्होंने कहा है। दूसरी बात यह है, उन्होंने ये भी कहा है कि जो टैक्सी में बैठेगा उनको वाईफाई प्रोवाइड करेगा टैक्सी ड्राइवर, वाईफाई फ्री देना होगा। चूँकि काफ़ी सारे लोग हैं जो बाहर से आते हैं जिनके पास नेट नहीं होता है, पहली बार आते हैं सऊदी अरब में, तो इसीलिए कहा गया है कि वो प्रोवाइड करेगा आपको इंटरनेट। तीसरी बात है दोस्तों, टैक्सी ड्राइवर आपसे ज़्यादा पैसा नहीं ले सकता है। जो पैसा मुकर्रर है, यानी जो पैसा तय किया गया है उतना ही भाड़ा आपसे लिया जाएगा। अगर आपसे ज़्यादा भाड़ा लेता है आप कंप्लेन कर सकते हैं कि ये टैक्सी वाला हमसे ज़्यादा भाड़ा लिया है। तीसरी अपडेट है दोस्तों, बहरीन से कुछ लोग आ रहे थे जिनको पकड़ा गया है, वैक्सीन के सर्टिफिकेट डुप्लीकेट था, ठीक है, यानी नकली था। जो नकली उसका वैक्सीन का सर्टिफिकेट था, इससे मुझे एक बात समझ में आया कि काफ़ी सारे लोग जो आते हैं इंडिया या पाकिस्तान से और नेपाल से, वो लोग भी एयरपोर्ट पर, जैसे दोहा एयरपोर्ट पर कतर में पकड़ा गया था। खैर उनको तो कुछ नहीं हुआ, छोड़ दिया, लेकिन सऊदी के अंदर इतना सख्त कानून बनाया गया है कि अभी जो बहरैनी आदमी को जो पकड़ा है उनको दो साल का जेल में डाला है, ठीक है।
तो ऐसा गलती बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा कि आपका जो वैक्सीन का सर्टिफिकेट है वो डुप्लीकेट हो, ठीक है। एकदम ओरिजिनल सर्टिफिकेट आप लेकर आइए, बार कोड वाला। बार कोड नहीं है तो हो सकता आपको जेल में डाल देगा, क्योंकि बार कोड अनिवार्य है वैक्सीन सर्टिफिकेट पे। अगर बार कोड अगर स्कैन करने पे पता चलता है कि ये डुप्लीकेट है, स्कैन करने पे उसका वेबसाइट नहीं आता है, तो फिर आपका वो डुप्लीकेट माना जाएगा। इसलिए वैक्सीन का सर्टिफिकेट आप ध्यान से, आप खुद अपने मोबाइल से भी स्कैन करके आप देख ले कि उसका वेबसाइट शो करता है कि नहीं, आपका डिटेल आता है कि नहीं। अगर नहीं आता है तो आप उस वैक्सीन सर्टिफिकेट सेंटर में जाकर के आप कंप्लेन कर सकते हैं कि भाई इसका वेबसाइट क्यों नहीं आता है, क्योंकि काफ़ी सारे जो होता है बारकोड में नहीं आता है, तो हो सकता है कभी, देखिए मैंने कई वीडियो में कहा है कि जो पेपर का वर्क होता है वो कुछ और होता है और जो सामने सामने कुछ बात होती है ना तो वो कुछ और होता है। तो होता है कि अगर पुलिस वाला आपको सामने से अपना मोबाइल से ही स्कैन कर लिया या किसी चीज़ से कर लिया, नहीं आया, फिर आप फंस जाइएगा। तो आपको मैं ये सावधानी के लिए बता रहा हूं कि बार कोड खुद, खुद से मोबाइल से आप एक बार स्कैन करके देख लीजिएगा कि आपका जो बार कोड है सही है या नहीं है, ठीक है। नहीं तो आप फंस सकते हैं, बुरी तरह फंस सकते हैं, दो साल का जेल हो सकता है। तो ये कुछ अपडेट था दोस्तों। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.